Hi everyone, welcome to exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में जेएसएससी और जेपीएससी के लिए झारखंड GK का एक प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं। तो इस प्रैक्टिस सेट में टोटल 20 सवाल कवर किए गए हैं। आपको सभी का आंसर दे के आपको लास्ट में कमेंट करना है, आप 20 सवालों में से आपने कितने का सही उत्तर दिए। इस तरह से आप अपने आप को जज कर पाएंगे। तो इस जो सवाल है काफ़ी महत्वपूर्ण है और इनमें से काफ़ी सवाल प्रीवियस ईयर से भी उठाए गए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। जो और ये सेट नंबर टू है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है, तो प्रसिद्ध टैगोर हिल स्टेशन किस शहर की सीमा पर स्थित है? तो टैगोर हिल स्टेशन कौन से शहर की सीमा पर स्थित है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन क्या है? रांची, गुमला, दुमका, गढ़वा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रांची। तो टैगोर हिल स्टेशन जो है रांची में स्थित है, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। और यहाँ एक ऑप्शन की देख रहे हैं दुमका, तो दुमका से भी सवाल क्या बनता है? तो दुमका जो है झारखंड की उपराजधानी है, तो झारखंड की उपराजधानी क्या है? दुमका। आगे देखते हैं अब, केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान झारखंड में कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान झारखंड में कहाँ स्थित है? जमशेदपुर, रांची, बोकारो, धनबाद। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी धनबाद में। तो धनबाद में केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो ऑप्शन डी इसका सही है। आगे देखते हैं, झारखंड में सरहुल किस रूप में जाना जाता है? तो सरहुल किस रूप में जाना जाता है? सरहुल एक आभूषण है, उत्सव है, नदी है, पक्षी है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सरहुल जो है जनजातियों का एक प्रसिद्ध त्यौहार है, यानी कि उत्सव आज तो त्यौहार ऑप्शन में रहेगा, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। तो सरहुल क्या है? एक उत्सव या फेस्टिवल है, त्यौहार है। आगे देखते हैं, किस त्यौहार के दौरान जनजातीय महिलाएं पूरे दिन पुरुष के कपड़े पहनकर पशुओं का शिकार करती है? तो कौन सा फेस्टिवल है इसमें जनजातीय महिलाएं क्या करती है? पुरुषों के कपड़े पहनकर दिन भर पशुओं का शिकार करती है। तो कौन सा फेस्टिवल है? कर्मा, मनसा, छठ पूजा, मुक्का सेंद्रा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मुक्का सेंद्रा। तो सेंद्रा क्या है? एक शिकार करने का उत्सव है जिसमें जनजातीय महिलाएं क्या करती है? पुरुषों के कपड़े पहनकर शिकार करती है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। और कर्मा पूजा से एक सवाल पूछा जाता है, तो कर्मा पूजा जो प्रकृति की पूजा है, इनमें कितने घंटे का उपवास रखा जाता है? और ये सवाल पूछा भी गया है, तो 24 घंटे का उपवास रखा जाता है। आगे देखते हैं, तो झारखंड में उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो झारखंड हाईकोर्ट कहाँ स्थित है? बोकारो, धनबाद, रांची, जमशेदपुर। तो इसका सही आंसर क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रांची। तो झारखंड हाईकोर्ट जो है रांची में स्थित है। और झारखंड हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी, ये सवाल भी बनता है। तो इसकी स्थापना झारखंड स्थापना दिवस जिस दिन है उसी दिन बनता है।
होता है, हुआ था 15 नवंबर 2000 को। तो झारखंड की स्थापना कब हुई थी? 15 नवंबर 2000 को। और उसी दिन झारखंड हाईकोर्ट की भी स्थापना हुई थी। और एक झारखंड हाईकोर्ट से एक और सवाल पूछा जाता है, तो झारखंड हाईकोर्ट जो है देश के कौन सा नंबर का हाईकोर्ट है? तो आंसर क्या होगा? तो देश के 21वें नंबर का हाईकोर्ट है। तो झारखंड हाईकोर्ट जो है भारत का 21वां हाईकोर्ट है। आगे देखते हैं, तो झारखंड में आयोजित चौंतीसवें राष्ट्र खेलों के उद्घाटन समारोह कहाँ आयोजित किया गया था? तो चौंतीसवां राष्ट्र राष्ट्र खेल का उद्घाटन समारोह कहाँ हुआ था? रांची, बोकारो, हजारीबाग, धनबाद। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो चौंतीसवां राष्ट्र खेल का उद्घाटन समारोह कहाँ पे हुआ था? तो रांची में हुआ था। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। तो चौंतीसवां राष्ट्र खेल का उद्घाटन समारोह रांची, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और चौंतीसवां राष्ट्र खेल हुआ कब था ये भी माइंड में रखिए। तो चौंतीसवां राष्ट्र खेल हुआ कब था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो अगर हुआ कब था तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2011 में। तो चौंतीसवां राष्ट्र खेल 2011 में हुआ था। आगे देखते हैं, झारखंड में ठेकुआ किस रूप में जाना जाता है? तो ठेकुआ जो क्या है, मिठाई है, हथियार का नाम है, संगीत का प्रकार है या विवाह समारोह है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो झारखंड में और बिहार में ठेकुआ जो प्रचलित है वो एक व्यंजन है, मिठाई है, यानी कि ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और ये सवाल जेएसएससी में पूछा गया है। आगे देखते हैं, तो 2011 में आयोजित चौंतीसवां राष्ट्र खेल के दौरान किसने खेल मशाल जलाई थी? तो, तो इसमें तीन सवाल इससे बनते हैं। तो झारखंड में राष्ट्र खेल कब हुआ था? 2011 में। और जो 2011 में राष्ट्र खेल हुआ था ये कौन सा नंबर का राष्ट्र खेल था? चौंतीसवां। तो और कहाँ पे हुआ था? रांची में इसका उद्घाटन समारोह हुआ था। तो इसमें मशाल किसने जलाई थी ये पूछा गया है। एम एस धोनी, सिलवानुस डुंगडुंग, सौरभ तिवारी, दीपिका कुमारी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दीपिका कुमारी ने। तो 2011 में आयोजित चौंतीसवां राष्ट्र खेल का मशाल जो था दीपिका कुमारी ने जलाई थी। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। तो इससे एम एस धोनी जो है कौन से चीज़ के खिलाड़ी हैं? क्रिकेटर हैं। सिलवानुस डुंगडुंग क्या है? हॉकी के प्लेयर थे। और सौरभ तिवारी क्या है? क्रिकेटर हैं। और दीपिका कुमारी क्या है? तीरंदाजी या तो आर्चरी ऑप्शन में दे दे। आगे देखते हैं, मंगोलिया पॉइंट किस स्थान पर स्थित है? तो मंगोलिया पॉइंट कौन से स्थान पर स्थित है? कांके, संवेद शिखर जी, नेतरहाट, राजरप्पा। तो कहाँ पे स्थित है मंगोलिया पॉइंट जो है?
नेतरहाट में स्थित है, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और नेतरहाट किस जिले में है? तो नेतरहाट जो है लातेहार जिले में स्थित है। तो मंगोलिया पॉइंट लातेहार में स्थित है, यानी कि नेतरहाट प्रॉपर जगह की बात की जाए तो नेतरहाट में। और कांके जो है कहाँ पे स्थित है जान लीजिए, कांके रांची में है। और संवेद शिखर जी किसको बोला जाता है? संवेद शिखर जी पारसनाथ को बोला जाता है, जो गिरिडीह जिले में स्थित है। वही राजरप्पा किसके लिए प्रसिद्ध है? राजरप्पा रामगढ़ जिले में स्थित है। यहाँ पे माँ छिन्नमस्तिका का मंदिर स्थित है। तो लेकिन इसका सवाल क्या था, मंगोलिया पॉइंट कहाँ पे स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नेतरहाट में। आगे देखते हैं, पालना डैम झारखंड के किस नदी पर पर स्थित है? तो पालना डैम झारखंड के कौन सी नदी पर है? स्वर्णरेखा, बेतरनी, दामोदर या ब्राह्मणी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? स्वर्णरेखा नदी पे, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो पालना डैम स्वर्णरेखा नदी नदी पर स्थित है। और और स्वर्णरेखा नदी से दो सवाल पूछे जाते हैं, प्रायः तीन सवाल पूछे जाते हैं। कौन कौन? स्वर्णरेखा नदी निकलती कहाँ से है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? स्वर्णरेखा नदी रांची के नगड़ी नामक स्थान से निकलती है। और स्वर्णरेखा नदी के किनारे बसा एक प्रमुख औद्योगिक शहर क्या है? तो औद्योगिक शहर की बात करें तो जमशेदपुर हो जाता है। और स्वर्णरेखा झारखंड की एकमात्र नदी है जो स्वतंत्र रूप से अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है, यानी कि झारखंड से होकर बहने वाली कोई भी नदी डायरेक्टली बंगाल की खाड़ी में अपना जल नहीं गिराती है, लेकिन केवल स्वर्णरेखा नदी है जो अपना जल बंगाल की खाड़ी में डायरेक्टली गिराती है। आगे देखते हैं, तो झारखंड के किस स्थान पर 500 फीट ऊंचा भुवनेश्वरी देवी मंदिर है? तो झारखंड के कौन से स्थान पर 500 फीट ऊंचा भुवनेश्वरी देवी मंदिर है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? जमशेदपुर, रांची, धनबाद, बोकारो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जमशेदपुर में। तो भुवनेश्वरी देवी मंदिर जो है जमशेदपुर में स्थित है। आगे देखते हैं, झारखंड के किस स्थान पर मलूटी मंदिर स्थित है? तो मलूटी मंदिर कहाँ पे स्थित है? गोड्डा, धनबाद, दुमका, हजारीबाग। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दुमका में। तो मलूटी मंदिर कहाँ पे है? दुमका में। आगे देखते हैं, तो झारखंड के किस मंदिर में हिमालय के ज्वालाजी मंदिर से लाकर अखंड ज्योति स्थापित की गई है? तो झारखंड के किस मंदिर में हिमाचल के ज्वालाजी मंदिर से लाकर अखंड ज्योति स्थापित की जा गई है? तो इसका सही आंसर क्या है? शक्तिपीठ मंदिर, भुवनेश्वरी मंदिर, छिन्नमस्तिका मंदिर, कबीर ज्ञान मंदिर। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा शक्ति मंदिर, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देखते हैं, तो झारखंड के उस प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम बताना है जो सीमांत संस्कृतियों के लिए के एक इतिहासकार हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? तो झारखंड के उस प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम बताएं जो सीमांत संस्कृतियों के एक इतिहासकार हैं। तो ऑप्शन है अर्पणा घोष, रमणिका गुप्ता, श्वेता टंटन या तो प्रेमलता अग्रवाल। तो चार ऑप्शन में कौन सा सही हो जाएगा? अगर ऑप्शन सही ऑप्शन की बात करें तो सही आंसर हो जाएगा रमणिका गुप्ता। तो रमणिका गुप्ता झारखंड की सीमांत संस्कृतियों के एक इतिहासकार हैं। इसके अलावा बात करें तो प्रेमलता अग्रवाल जो है जमशेदपुर की निवासी हैं और वे एक पर्वतारोही हैं। और प्रेमलता अग्रवाल से भी सवाल पूछा जाता है, ये पर्वतारोही हैं और कहाँ की निवासी है? जमशेदपुर की। आगे देखते हैं। तो रांची में आयोजित चौंतीसवां राष्ट्र खेल में झारखंड को कौन सा स्थान मिला था? तो 2011 में रांची में चौंतीसवां राष्ट्र खेल हुआ था, तो इस दौरान झारखंड को कौन सा स्थान मिला था? सातवां, छठा, पांचवां, चौथा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पांचवां स्थान मिला था। तो 2011 में चौंतीसवां राष्ट्र खेल के दौरान झारखंड को पांचवां स्थान मिला था, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों के प्रमुख नेता कौन थे? जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो इस दौरान सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों का प्रमुख नेता कौन था? राजा दुर्जन साल, राजा अर्जुन सिंह, ठाकुर विश्वनाथ सहदेव, टिकैत उमराव सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राजा अर्जुन सिंह। तो सिंहभूम क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान क्रांतिकारियों का प्रमुख नेता था अर्जुन सिंह। और अर्जुन सिंह को गिरफ्तार करके कौन सा कहाँ पे भेजा गया था? वाराणसी भेजा गया था, लेकिन बाद में वहीं पे इसकी मृत्यु हो गई। आगे देख लेते हैं। टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? अप्रैल 1912, अप्रैल 1913, अप्रैल 1914, अप्रैल 1915। सब सब लगातार ही दिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा टाना भगत आंदोलन की शुरुआत 1914 में हुई थी। तो 1914 में हुई थी तो हुई कब हुई थी, किसने किया था ये जान लीजिए। तो जतरा उरांव या तो जतरा भगत दिया रहता है, तो जतरा उरांव ने किया था। कब किया था? अप्रैल 1914 में। और टाना भगत आंदोलन जो था विशुद्ध तरीके से लड़ा गया, एक गांधीवादी आंदोलन था। आगे देख लेते हैं। तो संविधान सभा में छोटा नागपुर के इनमें से कौन से आदिवासी नेता सदस्य थे? तो संविधान सभा में झारखंड के कौन से आदिवासी नेता थे? N E Hero, Jaipal Singh, Sushil Kumar Bagey, Kartik Oraon. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, Jaipal Singh. तो संविधान सभा में छोटा नागपुर के कौन से आदिवासी नेता थे? जयपाल सिंह, ऑप्शन बी इसका सही है। आगे देखते हैं।
तो छोटा नागपुर में विल्किंसन कानून कब लागू हुआ था? तो छोटा नागपुर में विल्किंसन रूल कब लागू हुआ था? अठारह सौ चौंतीस, अठारह सौ पैंतीस, अठारह सौ छत्तीस, अठारह सौ सैंतीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो छोटा नागपुर में विल्किंसन रूल कब लागू हुआ था? तो अठारह सौ चौंतीस में हुआ था। ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देख लेते हैं। बीरहोर का शाब्दिक अर्थ पूछा गया है। तो बीरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या है? जंगल का आदमी, प्रकृति प्रेमी आदमी, पवित्र आदमी, आम आदमी। तो बिरहोर जो है झारखंड की एक आदिम जनजाति भी है और झारखंड में टोटल कितने जनजाति हैं? बत्तीस जनजाति है। उनमें से आठ जनजाति को आदिम जनजाति का दर्जा दिया गया है, उनमें से बिरहोर एक आदिम जनजाति है। तो पूछा है बिरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जंगल का आदमी। तो इसको आप बिरहोर को संधि करके भी तोड़ सकते हैं, यानी कि वीर झारखंड के कुछ भाषा में जंगल को वीर बोला जाता है और मनु आदमी को होर बोला जाता है। तो इसको जंगल का आदमी हो जाता है, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। तो ये थे झारखंड GK से संबंधित प्रैक्टिस सेट टू। इसमें बीस सवाल थे, आपको बताना है अब कितने बीस सवालों में से आप कितने सवाल का सही आंसर दे पाए। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।